हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी में मैं आपके लिए जो लाई हूँ वो है चॉकलेट nutella brownie. बहुत ही टेस्टी है, थोड़ा सा इसमें ऑरेंज फ्लेवर है, वो किस तरीके से ये आपको इस रेसिपी में आगे जानने को मिलेगा। ये देखिए, बहुत ही अच्छी अंदर से चॉकलेटी है, ऊपर से इसकी जो लेयर है ये क्रस्ट वाली है, साइड से च्यूई। एक ही ब्राउनी में आपको तीन अलग अलग टेक्सचर पता चलेंगे। तो देखते हैं इसे कैसे बनाना है। और इस रेसिपी को शुरू करने से पहले मैं आप सबको अपनी तरफ से धन्यवाद कहना चाहती हूँ, उनको जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, और उन लोगों को भी जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया पर मेरी वीडियोस देखते थे इस भरोसे से कि उन्हें कुछ अच्छा देखने को या अच्छा सीखने को मिलेगा। और आज आप सबकी बदौलत मैंने अपना एक स्टेज YouTube पे पार किया है, तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा कहती हूँ। और ये रेसिपी है मेरे 1000 सब्सक्राइबर्स जो हुए हैं उसकी खुशी में। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसे कैसे बनाना है। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लिया है मिल्क कंपाउंड, मोर्डे का मिल्क कंपाउंड मैं यूज़ कर रही हूँ, और 1.5 स्ट्रिप मैंने लिया है। इसको चॉप करके हमें सबसे पहले इसको मेल्ट करना है। मैं आपको आगे आगे एक एक करके प्रोसीजर बताती हूँ। मैं इसको पहले मेल्ट करके लाती हूँ। आप डबल बॉयलर या माइक्रोवेव की हेल्प से मेल्ट कर सकते हैं। बस ध्यान इतना रखिएगा कि आप जिस बर्तन में चॉकलेट को मेल्ट करें उस बर्तन में पानी नहीं लगा होना चाहिए, वरना चॉकलेट आपकी ठीक से मेल्ट नहीं होगी। तो ये देखिए, यहाँ पे हमारी चॉकलेट जो है वो मेल्ट हो चुकी है। इसमें अब मैं डालूंगी ये पूरा एक बटर, जो ये 100 ग्राम का पैकेट आता है, ये सॉल्टेड बटर है। अगर आप अनसॉल्टेड बटर यूज़ करेंगे तो आपको रेसिपी में पिंच सॉल्ट ऐड करना पड़ेगा अलग से, पर ये मैं सॉल्टेड अमूल बटर यूज़ कर रही हूँ इसलिए मैं इसमें सॉल्ट ऐड नहीं करूँगी। अब उस डबल बॉयलर में मैंने चॉकलेट मेल्ट किया था, उसी में अब मैं दोबारा इस बटर को भी मेल्ट करूँगी। बटर मेल्ट करने के बाद इसमें हम नेक्स्ट ऐड करेंगे 1/4 कप चीनी। यहाँ मैंने साबुत चीनी ली है, उसका पाउडर करने की ज़रूरत नहीं है। और उसके साथ ही 3/4 कप कंडेंस मिल्क। और इस सारी रेसिपी के लिए मैंने जो कप यूज़ किया है ये है 240 ml का कप। अच्छे से हर चीज़ क्लीन करके ले लें ताकि मेजरमेंट में बिल्कुल भी दिक्कत ना आए और गलत मेजरमेंट ना हो। और इसको भी हम अब डबल बॉयलर में एक बार अच्छे से मेल्ट करेंगे ताकि चीनी भी मेल्ट हो जाए और सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए। जब तक हमारा वेट इंग्रेडिएंट अच्छे से मेल्ट हो रहा है, यहाँ मैंने एक बाउल में लिया है 1 + 1/4 कप मैदा। ये मैंने ब्लैक वाला ही कप यूज़ किया है। और मैदा छान के लिए उसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून सॉरी 2 TSP। Table spoon मत लीजिएगा क्योंकि कोको पाउडर का टेस्ट थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है तो वो थोड़ा कड़वा हो जाता है। तो यहाँ मैंने 2 TSP 2 teaspoon लिया है कोको पाउडर और 1 TSP 1 teaspoon baking powder. इसको हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा, और हमारा वेट इंग्रेडिएंट जब रेडी हो जाएगा अच्छे से मेल्ट होके उसको हम इसमें मिलाएंगे। तो यहाँ पे हमारी चीनी और कंडेंस मिल्क भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका कलर डार्क हो गया है। इसमें मैं मिलाऊंगी 1/4 कप पानी और इसको भी हम एक बार अच्छे से फिर से मेल्ट करेंगे। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ये एक एक करके क्यों मेल्ट कर रही हूँ, एक साथ सारे इंग्रेडिएंट मैंने क्यों नहीं मेल्ट किए, क्योंकि कई बार हम एक साथ जब सब कुछ डालते हैं तो वो बहुत अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है और चीज़ें अलग अलग होने लग जाती हैं। बटर अलग हो जाएगा, पानी अलग ऐसा हो जाएगा, चॉकलेट में गुठलियाँ पड़ जाएंगी। इसलिए हम एक एक करके इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। अब मैं इसको पानी को भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ डबल बॉयलर में। तो यहाँ पे हमारा सारा वेट इंग्रेडिएंट रेडी हो गया है अच्छे से मिक्स होके। इसको अब हम मिलाएंगे हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट में। थोड़ा थोड़ा करके डालें और फिर इसको मिक्स करते जाएं। इसको हमें हाथ से ही अच्छे से मिक्स करना है, इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से नहीं। यहाँ पे अब मैं इसमें ऐड करूँगी एसेंस। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ ½ TSP chocolate essence. यहाँ पे आप वेनिला और चॉकलेट दोनों में से कोई भी एक एसेंस यूज़ कर सकते हैं। ब्राउनी में हमें बिल्कुल भी ओवर मिक्सिंग नहीं चाहिए, इसलिए मैंने इसको हाथ से ही स्पून की हेल्प से बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं है। इसको अब हम बेक करने के लिए रखेंगे। यहाँ मैंने 8 बाई 8 का टिन लिया है। अगर आपके पास ये टिन ना हो तो आप सर्कल टिन भी यूज़ कर सकते हैं। और उस पर बटर पेपर लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि बटर पेपर की हेल्प से ब्राउनी को बाहर निकालना टिन से आसान हो जाएगा। तो इसमें अब मैं पलट देती हूँ हमारा ये बैटर। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इसी तरीके से हमें ये थोड़ा गाढ़ा चाहिए।
इसको हम करेंगे नीचे टैप ताकि इसमें बबल्स ना रहे। इसमें अब मैं करने वाली हूँ एक ट्विस्ट। यहाँ मैंने लिया है हाइड एंड सीक का ये ऑरेंज फ्लेवर। आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं बिस्किट, ओरियो या फिर हाइड एंड सीक का ही चॉकलेट वाला या फिर बॉर्बॉन। और इस तरीके से मैं इसको करने वाली हूँ छोटे छोटे पीसेस में तोड़ के डिप। इसको मैंने फिंगर से इस तरीके से प्रेस करके थोड़ा सा बैटर के अंदर गिरा दिया है। और अब इसमें मैं डालने वाली हूँ थोड़े थोड़े से ड्रॉप्स नटेला के। यहाँ पे आप हर्शीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, नटेला भी यूज़ कर सकते हैं। इसको कटोरी में निकाल के चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लें ताकि ये थोड़ा सा मेल्ट में हो जाए और इस बैटर पे डालने में थोड़ा इजी हो जाए। और अब हमें टूथपिक लेके इसको इस तरीके से थोड़ा सा बैटर में मिक्स कर देना है। जब तक मैं ये बैटर तैयार कर रही थी, मैंने ओवन को 180 डिग्री पे 10 टू 15 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रखा था और हमारा बैटर भी रेडी है। ओवन भी प्रीहीट हो चुका है। इसको अब मैं बेक करूंगी 25 मिनट के लिए और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि अब मुझे 25 से कम टाइम लगा या 25 मिनट से ज़्यादा। तो आप करिए वेट और मैं इसको रखती हूँ बेक होने के लिए।
तो ये देखिए 25 मिनट में बहुत अच्छे तरीके से ये बेक हो चुका है। अभी ये गर्म है इसलिए मैं इसको टिन से बाहर नहीं निकालूंगी। पूरी तरीके से ठंडे होने के बाद मैं आपको इसको दिखाती हूँ कि अंदर से ये कैसा बना है।
तो यहाँ पे हमारी ब्राउनी ठंडी हो चुकी है, पूरी तरीके से ठंडी नहीं है पर अब इतनी हो गई है कि हम इसको निकाल सके। तो आप ये देख सकते हैं मैं एक साइड से इसका पेपर खींच रही हूँ और ये आराम से साइड से भी आप देख सकते हैं एकदम क्लीन अच्छा बेक हुआ है। ऊपर से इसकी जो लेयर है वो अच्छी थोड़ी क्रिस्प वाली हुई है और साइड से ये देखिए, साइड से भी इसके जो एजेस है वो कितने अच्छे से ये बेक हुआ है, बहुत ही बढ़िया। मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ।
ये देखिए, ऊपर की जो लेयर है वो अच्छी क्रस्ट वाली है और अंदर की सॉफ्ट। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.